दोस्तों नमस्कार। रेडियो एक ऐसी विधा है जो ना सिर्फ सुलभ है, सरल है, बल्कि कम खर्चे में आप उसको सुन सकते हैं और इसको सुनने वाले लोग गांव में, शहरों में और मेट्रोज में, कारों में, दफ्तरों में, सब जगह आपको मिल जाएंगे। और रेडियो पर एक जो बहुत ही प्रचलित विधा है वह है रेडियो मैगजीन। और आज मैं आपको यही बताने वाला हूं कि रेडियो मैगजीन क्या होता है और रेडियो मैगजीन कैसे तैयार की जाती है। सबसे पहले मैं आपको यह बता दूं कि मैगजीन होता क्या है। आप मैगजीन जानते हैं जिसको पारंपरिक तौर पर एक ऐसा आलेख कहा जाता है या दस्तावेज कहा जाता है जिसमें तमाम समसामयिक बातें होती हैं। मैगजीन में अखबारों से मैगजीन इसलिए अलग होती है कि मैगजीन या तो वीकली होती है या फिर मंथली होती है या ट्राई मंथली होती है या एनुअली होती है। अलग-अलग मैगजीन का अलग-अलग निकलने का समय होता है। मैगजीन में जो भी खबरें दिखाई जाती है, जो भी विश्लेषण बताया जाता है, काफ़ी गहराई से वो बताया जाता है। इन डेप्थ एनालिसिस होती है उसमें, विषय के विशेषज्ञ उस पर लिखते हैं। साथ ही मैगजीन में यह भी होता है कि उसकी जो पेज की क्वालिटी है वह बहुत अच्छी होती है, तो जो फोटो होती है वो बहुत निखर के आती है, बहुत ही साफ स्पष्ट और एकदम कलरफुल विविड फोटो होती है। इसलिए मैगजीन को लोग बहुत पढ़ते हैं, बहुत पढ़ा जाता है। और मैगजीन के साथ एक अच्छा यह भी है कि मैगजीन को आप संभाल के रख सकते हैं। अखबार को हम लोग अक्सर बेच देते हैं या उसको रद्दी के भाव में बेच या कोने में पड़ा होता है। मैगजीन के साथ ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। मैगजीन को आप बहुत अच्छे से रखते हैं और उसको फिर निकाल के पढ़ते भी हैं कई बार। तो इसलिए मैगजीन बहुत पॉपुलर है। जिसको भी खबर की गंभीरता से रूबरू होना होता है वो मैगजीन जरूर पढ़ता है। हर पढ़े लिखे घर में, इंटेलेक्चुअल फैमिली में मैगजीन का आना एक सामान्य सी बात है और लोग मैगजीन मंगाते हैं। मैगजीन के विषय कई हो सकते हैं, स्पोर्ट्स पे हो सकता है, खेल पे हो सकता है, उसके बाद हेल्थ पे हो सकता है, स्वास्थ्य जिसमें है, इन्वायरमेंट पे हो सकता है, करंट अफेयर हो सकता है, कई सारे विषय पर मैगजीन निकलते हैं। अब रेडियो पर इसीलिए जो मैगजीन होती है वह एक रोचक होती है, उसमें आप खबरों को तफसील से प्रस्तुत करते हैं। जो भी घटनाक्रम है, चाहे वह समसामयिक बातें हैं, चाहे खेल से जुड़ी हुई बातें हैं, चाहे हेल्थ से जुड़ी हुई बातें हैं, आप उसके विस्तार से बताते हैं। मैगजीन के कई फॉर्मेट हो सकते हैं। एक तो नाटक के तरह भी आप उसको दे सकते हैं, रेडियो मैगजीन की मैं बात कर रहा हूं। दूसरा, आप बातचीत के आधार पर भी दे सकते हैं, इंटरव्यू भी उसमें हो सकता है। और उसके अलावा मैगजीन में आप हो सकता है कि कोई एंकर हो और वही प्रस्तुत करे। सीधा सीधा बात है कि मैगजीन में आप जिस भी विषय के साथ उठाते हैं उसकी गंभीरता और उसके समग्रता के साथ बातचीत करते हैं। मैगजीन में विषय की शुरुआत से लेकर अंत तक आप तमाम बातों का उल्लेख करना नहीं भूलते हैं, जो कि दर्शकों के लिए जानना <coughs> सॉरी जरूरी है।
मैगजीन की लोकप्रियता काफ़ी है और रेडियो मैगजीन को भी सुनने वाले लोग बहुत होते हैं, इंतजार करते हैं कि कब मैगजीन आएगा। मैगजीन एक बार आप सुन लेते हैं रेडियो मैगजीन तो आपको विषय से संबंधित किसी तरह की कोई कमी या किसी तरह का दोहराव या किसी तरह का वो कहते हैं ना कि कंफ्यूजन नहीं रहता है। तो ये पूरा रेडियो मैगजीन है। रेडियो मैगजीन भी कई विषय पे हो सकते हैं, आपको मैंने पहले ही बताया कि स्पोर्ट्स पे हो सकता है, हेल्थ पे हो सकता है, पॉलिटिक्स पे हो सकता है, कल्चर पे हो सकता है, हिस्ट्री पर हो सकता है और अलग-अलग विषयों पर मैगजीन हो सकता है। रेडियो मैगजीन का कोई प्रचलन नया नहीं है, बहुत पहले से चला आ रहा है, लेकिन जैसे जैसे रेडियो की लोकप्रियता अभी जो बढ़ रही है, एफएम रेडियो या तमाम अदर विधाएं जो हैं रेडियो के, पॉडकास्टिंग वगैरह, तो मैगजीन का भी फिर से प्रचलन काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है। मैं आपको फिर से बता दूं कि रेडियो पर लिखते समय जो सामान्य सी बातें हैं और जो महत्वपूर्ण बातें हैं वह यह है कि सरल लिखें, स्पष्ट लिखें, छोटे सेंटेंस बनाएं, बार-बार शब्दों का, भारी भरकम शब्दों का प्रयोग ना करें, अलंकृत शब्दों का प्रयोग ना करें, दोहराव वाले शब्द नहीं होने चाहिए, दोअर्थी ना लिखें और किसी भी फिगर को राउंड बनाने की कोशिश करें ताकि उच्चारण में भी स्पष्टता आए और समझने में भी आसानी हो। और रेडियो पर लिखते समय यह भी ध्यान देना चाहिए कि आप एक्टिव वॉइस में ही लिखें ताकि आप रेडियो मैगजीन लिख रहे थे ये नहीं लगे कि ये घटनाक्रम बीत चुका है, लगे कि एक अभी इसकी व्यवहारिकता या तात्कालिकता बची हुई है। तो कुल मिलाकर ये था रेडियो मैगजीन। आपको ये प्रस्तुति कैसी लगी ज़रूर बताइएगा कमेंट करके, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। मिलते हैं इसी तरह से किसी दमदार प्रस्तुति के साथ। धन्यवाद।